कि आज में मीडिया के मंच पर हूँ सवाल कि आपको बहुत प्रिय होते हैं और इसलिए मैं भी कुछ सवालों के साथ अपनी बात की शुरुआ करेंगा कैतें जैसा संघ वैसा रंग कुछ पढ़ आपके साथ का संघ है तो मुझे भी हादर लग ठी है जैसे आपके सवालों में बहुत कुछ छिपा होता है वैसे ही मेरे सवालों में भी आपको सर्जिंग इंडिया के बहुत से उत्तर अपने आप मिल जाएगे क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत इतनी जल्दी कि 5 trillion dollar economy के क्लब में सामिल होने की तरफ अपना कदम बढ़ा दे का क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि इस अप डूइंग बिजनेश के रैंकिंग में 142 से 77 पर आ जाएगा भारत टॉप 50 में आने की और तेज गती से कदम रखता क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में ऐसी ट्रेन में चलने वाले से लोगों से जादा एर कंडिशन ट्रेन में चलने वाले से लोग जादा लोग हवाई सफर करने लगेंगे हवाई जहाज में पैटे होंगे क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि रिक्षा चलाने वाला भी सब्जी वाला भी और चाय वाला भी भीम एप का इस्तेमाल करने लगेगा अपनी जिब में रूपे डेविट कार्ड रखकर अपना आत्ममिस्वात बढ़ाएगा क्या चार साल पहले किसी ने सोचा भा कि भारत इसका एविएशन सेक्टर इतना तेज आगे बढ़ेगा कि कंपनियों को एक हजार नए हवाई जहाज का ओर्डर देना पड़ेगा और आपको जानकर क्या हरा नहीं होती हमारे देश में आजासिते अब तर कुल सारेड़े चार सो 450 हवाई जहाज अप्रेशनल है प्राइवेट हो पब्लिक हो सरकारी हो कुछ भी हो एक साल में एक हजार नए हवाई जहाज का ओरर यह बताता है क्या चार साल पहले किसी ने सोचा भा कि भारत में नेशनल वाटर वेज एक सक्चाई बन जाएगा कोलकाता से एक जहाज गंगा नदी पर चलेगा और बनारस तक सामान ले आएगा क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि हम भारत में ही बनी पीना इंजिन वाली एसी ट्रेन का परिक्षान कर रहे होंगे क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत एक बार एक बार में सो सेटलाइट छोड़ने का रिकॉर्ड बनाएगा और इतना ही नहीं गगन यान के लक्ष पर भी आज वो आगे पढ़ रहा है क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि स्टार्ट अप की दुनिया से लेकर स्पोर्स की दुनिया में हारत की प्रतिष्टा इतनी जादा बढ़ जाएगी चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि एक दिन हेली कॉप्टर गोटा लेका इतना बड़ा राज़दार क्रिस्चन मिशेल भारत में होगा सारी कडियां जोड रहा होगा चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि 1984 के सिख नवस्रमवार के दोस्री कॉंग्रेस नेताओं को सजा मिलने लगेगी लोगों को इंसाफ मिलने लगेगी आखिर ये परिवर्तन क्यों आया देश वही है लोग वही है विरोकसी वही है हमारे साधन वही है समसाधन भी वही है फिर इस परिवर्तन की वजय क्या है